Hello guys, welcome to Sonal's lifestyle. तो गाइस, आज की मेरी रेसिपी है सूजी से बना बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। ये बहुत ही कम टाइम में बन जाती है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। होप आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया है, इसको मैंने बारीक चॉप किया। यहाँ मैंने धनिया पत्ती ली है, उसको भी मैंने बारीक चॉप किया। यहाँ मैंने मटर लिया है और हरी मिर्ची लिया है। यहाँ मैंने गाजर लिया, उसको भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। यहाँ मैंने चार पांच आलू को बॉईल कर लिया है और बॉईल करके मैंने इसको मैश कर दिया था। अब मैंने यहाँ पे लिया है सूजी। सूजी को मैंने आधे घंटे के लिए दही में भिगो दिया था। अब इसको साइड में रखते हैं। तो चलिए कढ़ाई की ओर। कढ़ाई में मैंने एक चम्मच तेल डाला है, उसमें मैं डालूँगी एक चम्मच जीरा, हरी मिर्ची, प्याज। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। तो प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो इस स्टेज में डालूँगी मैं कटे हुए गाजर और हमारे जो मटर था, ग्रीन मटर मैंने डाला है यहाँ पे। मैंने फ्रोज़न मटर लिया है, आप चाहे तो कोई भी मटर ले सकते हैं। नमक, हल्दी, धनिया, धनिया पाउडर लिया है, लाल मिर्ची पाउडर, और डाल के फिर हम इसको पाँच मिनट तक भूनेंगे। अब इसमें मैंने जो बॉयल और मैश किए हुए आलू हैं वो डालूँगी। इनको भी डाल के मैं अच्छे से भून लेना है। ताकि अच्छे से हमारा जो आलू है भुन जाए। और भुनने के बाद अब इसमें डालूँगी धनिया पत्ती। अब सूजी वाले बैटर में मैं मिलाऊँगी आधी चम्मच बेकिंग सोडा और नमक। तवे को ग्रीस करूँगी, इसमें थोड़े से तेल लगाया मैंने अभी। और जो बैटर है हम लोग उसको प्लेस कर देंगे वहाँ पर, चारों तरफ गोलाई में इसको फैला देंगे। जो मैंने आलू से जो मिक्सचर तैयार किया था उसको बॉल बना के हाथ से दबा लेंगे ताकि फ्लैट सर्कल बन जाए। बैटर के ऊपर हम इसको प्लेस कर देंगे। इसके ऊपर हम दोबारा से बैटर डालेंगे तो ताकि जो हमारा जो आलू है वो कवर हो जाए। नीचे से सिक जाने के बाद इसको हम पलट देंगे। दोनों तरफ से हमें अच्छे से सेक लेना है। थोड़ा सा घी डालेंगे ताकि दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए। तो ये हमारा जो है नाश्ता है ये रेडी हो चुका है। तो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।